भेडिया खा गया दो महीने का रासन, छुट्टी पर आते वक्त ले आना एक अच्छी सी औरत, मेरी सहेली बन गई है और इस वक्त टीवी पर गाना गा रही है हमारी बकरी, बेच दी गई है तुमारी मा, तुम्हें याद कर रही है एक पडोसन, हमें बहुत तंग करती है जो कलंकित कभी नहीं होते, वो तो वंदित कभी नहीं होते, जिनको घायल किया ना काटो ने, वो सुगंधित कभी नहीं होते, फूलों की उम्र गर बढ़ी होती, भ्रिंग मोहित कभी नहीं होते साला में हरिवन साहे बच्चन ने कहा भी है कि चाह नहीं पा जाने में है, पाने के अर्मानों में, पा जाता तब हाय नहीं इतनी प्यारी लगती मदुश्ट बहुत मेहनत के बाद हमें एक ऐसा टीचर फाइनली मिल पाया है, जो की हाला कि उनके पास बहुत समय नहीं रहता क्योंकि वो UPSC की क्लास वन ओफिसर के एंप्लॉई है, और नमस्कार दोस्तों, Infocus Civil Academy के इस निबंध प्रैक्टिस बैच में आप सभी का स्वागत है, दोस्तो वीडियो के माध्यम से भी अलग-अलग बताता रहता हूं, किन्तु उनमें दो ऐसी बहुत बड़ी कमिया नजर आती हैं, जो लगभग 90% कॉपीज में दिखती हैं, और उन दो प्रमुख कमियों की वज़े से आपके निबंध का काफी हद तक प्रभाव कम हो जाता है, चा और प्रेजेंटेशन में कमियां, दूसरी होती है, विराम चिन्हों का सही प्रयोग न करना, पहली वाली कमी पर अल्रेडी हमने एक वीडियो बनाया हुआ है, जिसमें सारी चीजे तफसील से समझाई गई हैं, कि प्रेजेंटेशन को कैसे बहतर कर सकते हैं, हैंड राइट हम से हम लोग दूसरी वाली प्रमुक कमियों को, प्रमुक चुनोतियों को उसको एड्रेस करेंगे, और वो है कि punctuation marks यानि विराम चिन्हों का सही प्रयोग करना, देखिए विराम चिन्हों का प्रयोग, अगर इसकी बात की जाए, तो आप देखते होंगे, जब भी कोई ब कोई बात बोलते हैं, तो अगर हमें कहीं पर बहुत विशेस ध्यान देना है, तो हम इस प्रकार से बोल देते हैं, जैसे अभी मैंने बोला, कहीं पर अगर हमें बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, तो हमारे हाव भाव, हमारे बात करने के तोर तरीकों से, हमारा जो विर राम से इन सभी से हमारी मौखिक भाषा की जो अभिव्यक्ति होती है वो ज्यादा प्रभाव साली हो जाती है परंतु लिखित भाषा में अक्सर ऐसा प्रभाव नहीं देखने को मिलता है यह प्रभाव नदारत होता है इसी वजह से जो प्रमुक लेखक हुए हैं उनमें सभ में एक तड़प महसूस की जाती थी कैसे हम लोग अपनी लिखित भाषा को भी मौखिक भाषा की ही तरह प्रभाव साली बना सकें और इसी क्रम में यानि जो मौखिक भाषा में जो विराम होते हैं या उतार चढ़ा होता है या मौन होता है इन सभी को अपनी लिखित यह कितना महत्वपूर्ण होता है इसको आप इस एक्जांपल के माध्यम से देख सकते हैं अब देखिए इसका मतलब क्या है विराम चिन्नों का प्रियोग ताकि लिखित भाषा भी मौखिक की ही तरह प्रभावशाली हो सके विराम चिन्नों का प्रियोग ये वास्तों में इससे होता क्या है तो सटीक अर्थ की अव्यक्ति हो जाती है क्योंकि अगर आप विराम चिन्हों का सही प्रयोग नहीं करेंगे तो कहीं न कहीं इस अर्थ का अनर्थ भी बन सकता है कैसे जैसे आप देख रहे हैं रोको मत जाने दो एक ऐसा वाक्य है यह समझ में नहीं आ रहा है कि इसका क्या अर्थ है क्या वास्तों में कहना चाहता है लेकिन यही जब हम इसमें कौमा लगा दिये इस तरफ यह हमने इधर कौमा लगा दिये तो इसका मतलब है कि रोक लो, मत जाने दो, ठीक है, इसका ये मतलब हो गया, जबकि यही अंकामा यहां से हटाकर यहां पे लगा दिये, रोको मत जाने दो, दोनों का अर्थ एकदम विपरीत हो गया, ये लोगपरी अधारण है जिसको समय समय पर प्रयोग किया जाता है विरामचिन्यों को समझन तो आप सोच सकते हैं एक विराम चिन्न के प्रयोग को एक शब्द के पहले लगाने से अर्थ अलग हो जा रहा है यदि ना लगाया जाए तो उसका कोई अर्थ ही सपस्ट नहीं हो पा रहा है कुछ ऐसी इस्थिती आती है कई बार तो यह अर्थ नहीं सपस्ट होता है या वि चिराम चिन्हों का प्रयोग नहीं किया है तो उसकी वज़े से बहुत एक हास्यास्पद इस्थिती सी क्रेट हो सकती है जैसे यहां पर हम लोग पढ़ ले एक्जामपल अब देखिए कोई पतनी है वह अपने पती को जो कहीं दूर बैठा हुआ है किसी दूसरे देश में है वहां पर उसको एक लेटर लिख रही है और यह जो लेटर वह लिख रही है इस लेटर में असल में उसे बहुत ज्यादा प्रयोग करने से क्या स्थिती बनती है इसको समझते हैं तो पहला है यहां पर लिखा हुआ है मेरे प्यारे जीवन साथी मेरा प्रणाम आपके चरणों में और पूर्ण विराम आपने अभी तक चिठी नहीं लिखी मेरी सहेली को पूर्ण विराम होना चाहिए यहां पर गाय ने बचला दिया है दादा जी ने डॉक्टर के मना करने के बावजूद फिर सराप सुरू कर दी है मैंने तुमको बहुत खत लिखे पर तुम नहीं आये कबूतर के बच्चे थो जा रहा है तो यही कारण है कि आप लोगों को भी एक तो विराम चिन्नों का प्रियोग करना वैसे भी सीखना चाहिए ताकि आप लोग अच्छी तरीके से अपनी भाषा को अव्यक्त कर सके लिखित रूप में उसके साथ ही साथ यदी बात की जाए यहां पर हिंदी के पेपर की और निबंद के पेपर की निबंद के पेपर में तो खास तौर पर आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आप लोग ये punctuation marks को सीख लें कि उसका प्रियोग कहां कहां पर कैसे कैसे होता है तो आज के अपने इस वीडियो में हम इस पूरे टॉपिक को बहुत अच्छे से कवर करने जा रहे हैं बहुत डेटेल में एक एक चीज समझेंगे जिसमें सब से पहले तो यह देख लेता है कि प्रमुख विराम चिन है क्या-क्या तो इसमें बात की जाए तो एक तो पूर्ण विराम यानि जो इंगलिश का फुल स्टॉप बोलते हैं वह यहां पर इस प्रकार से लिखा जाता है अल्प विराम अर्ध विराम में थोड़ा सा अंतर है अल्प विराम में देखिए आप कॉमा होता है और अर्ध विराम ये सेमी कॉलन के रूप में हमें दिखाई देता है उद्धरण चिन उद्धरण चिन दो प्रकार के होते हैं प्रश्ण – विसमयादि बोधक चिन तिरियक चिन जो ऑप्शन इसमें रहता है अपान की रूप में योजक चिन यानि जिसे हाइफन कहते हैं इंग्लिश में उपविराम लागव चिन लोप चिन इस प्रकार से आप देखेंगे कई सारे ऐसे चिन्हों का प्रियोग हमारे हिंदी भार्षा में पहले से किया जाता रहा है या फिर कुछ एक अभी हाल फिलहाल में ही जोड़े गए हैं जिसका प्रियोग बहुतायत में हो रहा है अब हम इसको एक एक करके समझेंगे कि यह कौन-कौन से चिन है ऐसे यह एक ऐसी कमी है जो आपके निबंद की कॉपी में सबसे ज्यादा मात्रा में की गई तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं बात पूर्ण विराम की और पूर्ण विराम की बात सुरू करने के क्रभ में डेखते हैं कि अपूर्ण विराम जो है वह बेसिकली जो आपका ब्रिटिश इंगलिस होती है उसके फुल स्टॉप से समबंदिता य ये डॉट लगाया जाता है किसी भी वाक्य के अंत में तो सभी वाक्यों का समापन करने के लिए सभी प्रकार के वाक्यों का समापन करने के जैसे यह लिखा है तुम कहां जा रहे हो प्रस्ण वाचक चिन जबकि विश्मय सूचक वाक्य जो होता है जिसमें कुछ ऐसा आश्चर खुशी दुख इत्यादी को अब्वियक्त किया जाता है उसमें आप देखेंगे कि वाक्य के अंत में एक्सक्लेमेटरी मार्ग यानि व फुल स्टॉप या पूर्ण विराम का प्रयोग किया जाता है ठीक है कोई भी आप ऐसा सेंटेंस ले ले जब आप उस सेंटेंस को अंत कर रहे हैं उस सेंटेंस का पूरी बात वहाँ पर खतम हो जा रही है वहाँ पर आप लोग पूर्ण विराम का प्रयोग कीजिए अक्स उसको लंबा खीज देंगे बबल गम या चिंगम की तरह तो वो बेकार हो जाएगा उसका फिर कोई महत्व नहीं रहे जाएगा क्योंकि उससे अर्थ सपस्ट नहीं होगा जैसा कि अभी हम लोग ने पीछे देखा दा पूर्ण विराम के बाद बात आती है अलप विराम की अ कई-कई जगह पर अलग-अलग तरीके से अलग-अलग अर्थों में प्रयोग होता है उन सभी अर्थों को जानना समझना और प्रयोग करना हमारे लिए अवश्यक होता है तो चलिए बात करते हैं अलप विराम की और अलप विराम जो है वो अंग्रेजी के कौमा के सम्तुल होता है और एक ही वाक्य में यदि कई सब्दाइं यदि एक ही वाक्य में कई सब्दाइं तो उन्हें एक दूसरे से अलग करने के लिए अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है पहला इसका जो प्रयोग वो इस प्रकार का है जब एक ही वाक्ष में कई शब्दा हैं तो उनको अलग करने के लिए जैसे उदाहरण अगर हम लोग देखें तो चुंकि यह देखें सारी बाते जटिल हैं तो इसको थोड़ा सा उदाहरण के बाते हम समझेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा उदाहरण में देखें रवी अपनी किताबें, pen, pencil, पत्रिकाएं और mobile बस में ही छोड़ाया अब यह जो बात कही गई है तो यह रवी अपनी किताबें, pen, pencil, पत्रिकाएं अब यह इतनी जो 3-4 चीजे एक साथ लिखी हुई हैं इन समय कौमा का प्रियोग किया गया है ताकि यह अलग अलग वस्तुएं हैं यह हमें पता चल सके ठीक है और इसी के माध्यम से जब आप इसको बोलते भी हैं यदि आप बोलते भी हैं तो आप देखेंगे कि आप बोलते समय थोड़ा बहुत वहां पर pause लेते हैं यानि थोड़ी देर रुक जाते हैं बोलते समय यह इत नहीं रुखे बस में ही छोड़ाया लेकिन यहां पर रवी अपनी किताबें पैन पैंसिल पत्रिकाय और मोबाइल ठीक है तो एक तो यह है कि जहां पर अलप विराम लेना हो वहां पर कॉमा का प्रयोग किया जाता है इस प्रकार से दूसरी बात जब भी आप कॉमा का प्र प्रयोग जरूर करें जैसे यहां पर है रवी अपनी किताबें कॉमा पैन कॉमा पैंसिल कॉमा पत्रकाय और मोबाइल तो जो लास्ट सब्ड है उसमें और का प्रयोग करें लिखा भी हुआ है ऐसे अंतिम सब्ड से पहले और तथा वह एवं इत्यादी का प्रयोग आप ल नहीं लगाए जाएगा यह यहीं पर यह वाक्ष यह जो कौमाज हैं उनकी हम समाप्ति कर रहे हैं और यह अंतिम कौमा के रूप में यहां पर और अथ्वा तथा इत्यादी का प्रयोग कर दिया जाता है दूसरा तरीका जो अल्प विराम के प्रयोग में आता है वो आता है कि हाँ और नहीं के बाद कई बार मान लिजए आपसे कोई प्रशन पूछा गया आप उसका जवाब दे रहे हैं जवाब देते समय आपने पहले बता दिया हाँ मैं वहाँ गया था ठीक है जब आप सोचे अब जैसे यहाँ पर है हाँ मैंने ही फोन किया था मान लिजए आपसे किसी इप्रशन पूछा कि क्या तुमने फोन किया था हाँ मैंने किया था आप जब इस बात को बोल रहे हैं तब भी आप ये महसूस कर रहे हैं कि बोलते समय थोड़ा देर आप रुके हैं आप ये नहीं बोलते हैं कि हाँ मैंने ही फोन किया था हाँ मैंने ही फोन किया था ऐसे तो मतलब थोड़ी देर यदि आप रुके हैं तो वहाँ पर ये अल्प पैंसेल यह सब छोड़ाया फोल पॉर्ण विराम तो वाक्याप का खत्म हो गया ठीक है उसके बाद देखें संबोधन सूचक शब्दों के रूप में भी संबोधन सूचक शब्दों के बाद भी अब देखें यहाँ पर तो यह हो गया कि हाँ और नहीं के बाद आप से कोई प्रशन विट्यादी पूछा जा रहा है जिसके आंसर में आप हाँ और नहीं तुम क्या वहाँ गए थे नहीं मैं नहीं गया तो नहीं के बाद कौमा आ जाएगा इस प्रकार से आप लोग अपने निवंदों में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं इसके अलावा देखेंगे तो संबोधन सूचक शब्दों के बाद भी इसका प्रयोग होता है जैसे आप किसी को संबोधित करके कोई बात अपनी कहना चा प्रियंका को तुम्हें आज आना ही होगा तो इसका प्रियोग किया जाता है उसके बाद अगर देखें तो पत्र लेखन के अभिवाधन और समापन में भी इसका प्रियोग होता है पत्र लेखन जब हम लोग करते हैं तो उसमें आप लोग दे हो पत्र लेखन आपका पूरा टॉपिक है सरकारी परिपत्र सारी चीजे तो उसको जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे भी कि उसमें शुरुवात में अंत प्रयोग को जानने की जरूरत है क्योंकि वहाँ पर जो कौमा लगता है वो आपके पत्र के प्रारूप का एक अंगही समझ लीजे अगर वो कौमा आप नहीं लगाया है तो भी आपके नंबर कट सकते हैं इतना ज्यादा हो महत्व का होता है PCS की परिक्षा में भी ऐसे मतलब नंबर के कटने की गुंजाईस होती है लेकिन वहाँ पर चूकि सामान हिंदी का प्रश्ण पत्र वह इतना ज्यादा महत्व नहीं रखता क्योंकि वह बहुत बड़े मेंस के सब्जेक्स का एक छोटा सा हिस्सा है जबकि आरो यारो के परिक सब्दाइं उनको अलग करने के लिए हां और नहीं के बाद या फिर संबोधन सूचक सब्दों के बाद उसके अगला हम लोग देखते हैं कि पत्र लेखन के अभिवादन और समापन में जैसे तुम्हारा दोस्त अर्पित तुम्हारा दोस्त अर्पित ऐसे करके हमने यहां अगला देखेंगे कुछ उपवाक्यों या फ्रेजन को अलग करने के लिए कुछ ऐसे वाक्यों का छोटा भाई समझ लिजे कुछ उपवाक्य या फ्रेजे जिसे बोलते हैं उनको अलग करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है जैसे कि अगर आज पाकिस्तान जीता जो की मुश्किल है तो मैं टीवी तोड़ दूँगा ठीक है मतलब ये बात आपकी कॉंटिनुएशन में आती ये जो कौमा वाली बा जीता तो मैं टीवी तोड़ दूँगा लेकिन बीच में आ गया अगर आज पाकिस्तान जीता जो की मुश्किल है तो मैं टीवी तोड़ दूँगा तो यानि कि इन बातों को आप देखिए कुछ उप वाक्यों को फ्रेजेस को अलग करने के लिए भी इसका प्रयोग होता ह जैसे अगर आज पाकिस्तान जीता जो की मुश्किल है तो मैं टीवी तोड़ दूँगा अगला देखते हैं विभिन अंकों को लिखते समय जब हम लोग विभिन प्रकार के अंकों को लिखते हैं वहाँ पर भी इसका प्रयोग करते हैं यह वही सब्द है जैसे कि यहाँ प गया है और मतलब यहां पर इसलिए लगाया गया ताकि यह पता चल जाए कि बस इसके बाद अपको यंक नहीं है तो जो अंतिम हमारा कॉमा है उसकी जगह पर और अथवा एवं यह सभी चीज़े लगा दी जाती है और अगर हम लोग यहां पर कॉमा का प्रयोग नहीं करें तो आप सोचिए कि कॉमा का महत्व कितना ज्यादा है एक छोटा सा डॉट है लेकिन कितना महत्व है उसका कोई शब्द लिखकर उसकी व्याख्या करने के लिए यह जो हमारा कॉमा है उसका प्रयोग हम लोग इस रूप में भी करते हैं कि जब हम लोग कोई शब्द लिखत मूल जो हमारा sentence है, उससे अलग है, इसकी जो व्याख्या है, उसको हम मूल sentence से अलग करना चाहते हैं, जैसे आम मुझो बहुत पसंद है, बस केवल हमारे यही sentence है, लेकिन हम यह आम की व्याख्या करने के लिए यहाँ पर कौमा लगा दिये, आम जिसे फफलो का राजा कह जात लोग कौमा का प्रियोग करते हैं दोनों तरफ करना जरूरी होता है अन्यथा यह नहीं पता चलेगा कि यह वाक्य जो है वो अलग से डाला गया है बलकि यह ऐसा लगेगा कि यह इसी वाक्य को कौमा का प्रियोग किया जाता है जैसे अगर आज पाकिस्तान जीता जो की मुश्किल है तो मैं टीवी तोड़ दूँगा अब यह बाते जो हैं यह आपकी पूरा कौमा के सभी प्रकार के प्रियोगों को हर संभव जितने भी प्रियोग हो सकते हैं संभव उन सभी प्रकारों को यहाँ पर डिसकस किया गया है इससे रिलेटेड आप लोग कुछ प्रैक्टिस भी कर लीजेगा और तब आपको यह चीज़े ज्यादा अच्छे से स्पष्ट हो जाएंगी बात करते हैं अर्ध विराम की बात करते समय अर्ध विराम जिसे सेमी कॉलन बोला जाता है और यह हम दो सेंटेंस हैं सॉरी जब कोई एक ही वाक्य में हमें दो वर्गों को अलग करना है समझे अब शब्दों को नहीं अलग करना है जैसा कि हम कौमा में कर रहे थे अब करना है वर्गों को अलग और वह वर्गों को अलग करने के लिए हम लोग अर्ध विराम का प्रयोग कर आपने अपने तरीके से सत्य के लिए संगर्ष कर रहा थे मालीजाय आप यह हमारा सेंटेस इसमें सभी को एक तरह से हमने राम-लक्षमर्द्वरत-सथ्रगन और कृश्न बल्राम ऐसे करके सभीमे हमने कौमा का प्रयोग ही कर दिया है यह गलत तरीका है कैसे है actually होना कैसे चाहिए तो आप देखिए राम लक्षमार भरत और स्वत्रुगन और यह सेमी कॉलन यानि हम इनको एक वर्ग में रख दिये क्योंकि यह रामायर से संब्धित है एक वर्ग में रख दिये क्रिष्ण बल्राम और सुदामा इनको एक वर्ग में रख दिया और इसके लिए हमने अलग अलग वर्गों को दिखाने के लिए सेमी कॉलन या अर्ध विराम का प्रयोग कर दिये इसी प्रकार से एक अर्ध विराम का प्रयोग हमने यहां पर भी कर दिया और इसको अलग कर दिया अर्जुन युद्धिष्टेर भीम नकुल और सहदेव आप देखिए कि इन सभी कौमा के बाद और भी आ गया है यानि जो महां अंतिम कौमा है उसकी जगे पर हमने और लगा दिया है ऐसे करके इन सभी वर्गों को हमने अलग-अलग कर दिया है अब ये बात ज्यादा इसपष्ट हो पा रही है कि राम लक्षमर भरत सक्टुनन, अब ये बात यहां पर मतलब अगर दो वर्गों को अलग करना हो तब इसका हम लोग प्रयोग कर सकते हैं अर्द विराम का दूसरी बात यह है कि दो उप वाक्यों को अलग करने के लिए दो उप वाक्यों को अलग करने के लिए मतलब अगर वाक्य नहीं बलकि उप वाक्यों के छोटे भाईयां उनको अलग अलग करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जता है किस प्रकार से तो देखिए भारत आकार की दृष्टी से सार्क देशों में सबसे बड़ा है यह एक भारत आकार की द्रिश्टीसे सारक्देसों में सबसे बड़ा है किनतुवे इस बात का ध्यान रखता है कि कोई भाराव में न रहे तो यह जो चीज है यह दो उप वाक्ठों को अलक्र ने के लिए यह आपका यहां पर इसमें भी अर्ध विराम का ही प्रयोग होता है सेमी कॉलन का प्रयोग होता है क्योंकि हम लोग यहां पर आप यह समझ लीजे अगर इसको समझना है तो इसका मेन एक फंडा याद कर लीजे कि अर्ध विराम का मतलब होता है कि पूर्ण विराम जितना भी हम लोग वाकि को नह जाता है तो यह यहां पर वर्गी करण है तू इसका प्रयोग करिया जा रहा है यानि एक ही वाक्य में अलग-अलग वर्ग बनाने उसमें इसका प्रयोग कर लिया जाता है या फिर दो वाक्यों को अलग करने के लिए इसका प्रयोग इस प्रकार से हो जाता है आगे बढ़ते और देखते हैं उध्रण्चिन अब देखें उध्रण्चिन की बात आती है quotations जिन्हें बोलते है वगएरा जब हम लोग लिखते हैं तो वहाँ पर भी हम लोग कोछ mark का प्रियोग करते हैं और वो किस परकार के होते हैं किस तरह करते हैं देखे किसी के द्वारा कही या लिखी गई बातों को हूबहू प्रस्तुत करने के लिए यानि कोई ऐसी बात कहा है या फिर किसी ने लिखा है कहीं पर उसको यदे हम लोग हूबहू यथा रूप प्रस्तुत करना चाहते हैं तो वहां पर हम लोग विराम चिन्न के रूप मे उधरण चिन्नों का प्रयोग करते हैं ये क्यों करते हैं ताकि वह बात हूबहू यहां पर ली गई हुई प्रतीत हो अगर हम लोग को हूबहू नहीं पता है अगर हम लोग को मतलब उसमें थोड़ा संदे है कि मान लीजे गांधी जी ने क्या कहा है कि प्रकृति प्रतेक कि ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं अगर में इसमें को फिर आप जाखर कर सकते हैं गांदी जी कहते हैं अपने प्रकार के होता है पहला हो गया एक अध्रणक्य दूस्रा हो गया है दोहरा उध्रणरण चिन आप देखते होंगे कहीं कहीं पर तो यह इस प्रकार से होता है इस प्रकार से होता है और कहीं कहीं पर यह होता है इस प्रकार से तो ये जो दो प्रकार हैं उसको हम लोग समझते हैं एकल उध्राड़ चिन का प्रयोग कप किया जाता है तो इसको समझने के लिए देखिए एकल उध्राड़ चिन शब्दों या वाक्यांशों के लिए इसमें प्रयोग किया जाता है जब कि यहां पर एक बड़ी लाइन चोड़े है इसका मतलब कि यह बड़े वाक्यों के लिए तो जब ऐसे छोटे प्रेस के लिए वाक्याण्ष के लिए माले विमरा इंडिकों कोई मुहावरा और उसके प्रयोग के लिए यंदे हम लोग करना चालते हैं तो फिर इसमें ए पेश करना हो या पूरे अनुछेत को पूरा पैरग्राफ को यदि पेश करना हो तो उसके लिए हम लोग डबल उद्रराचिन का प्रयोग करते हैं जबकि एकल उद्राचिन केवल किसी सब्द को या वाख्यांषों के लिए ही प्रयोग में आता है इसमें एदी example देखें, तो राम सीता को प्रेम से मरिग नैयनी पुकारते थे अब यह जो वाक्य है इसमें देखें राम सीता को प्रेम से क्या पुकारते थे तो मरिग नैयनी और उसको हम लोगों ने quotation में रख दिया यानी की राम ऐसा बुलाते थे इस वज़े से उनकी बात को हू बहू हम लोग यहीं पर पेश कर दिया और राम सीता को प्रेम से मिर्ग नैनी पुकारते थे हे खग मर्ग हे मदकर सेनी तुम देखी सीता मिर्ग नैनी तो मिर्ग नैनी कहकर पुकारते थे वही अगर हम लोग को पूरा वाक की कोई लाना है या कोई ऐसा अनुच्छेद लाना है तब हम लोग कहते हैं गांधी जी कहते थे फिर डबल डबल वाला यहां पर प्रयोक किया गया कोटेशन कि प्रतियक मनुष्य की जरूरतों को पूरा कर सकती है किन्तु लालच को नहीं उसके बाद ये डबल यहाँ पर एंड कर दिये इसको एंड करना बहुत जरूरी है आप ये न सोचे कि किवल एक जगह लगा दिये दूसरी जगह नहीं लगा कई लोगों कॉपीज में ये भी गलतियां मिलती है दोनों जगह पर आप लगाईए दोनों तरीके से लगाईए दोनों तरफ वो बंद कर ये उसको ठीक है यहाँ पर क्या है कि पूर्ण विराम से पहले ही बंद हो जाता है मान लिजे कोई एक वाक्य में इसका यदि प्रियोग हो रहा है तो जहाँ पर वो सब्द है उस दिया ही में इसको बंद कर दिया जाता है जबकि यदि पूरा वाक्य वहीं पर समाप्त होना है पूरा वाक्य यदि वहीं पर समाप्त होना है पूर्ण विराम का प्रयोग उस वाक्य में किया जाना है तो फिर जो यहां पर 12 उद्धरण चिन्द लगता है यह हमेशा पूर्ण विराम के बाद बंद होता है यह देखिए आप पूर्ण विराम के बाद बंद हो रहा है यह confusion बहुत ज्यादा सबी को रहती है इसलिए इसको अलग से लिख दिया गया है कि जब भी आप दोहरे उध्राण चिन्द का प्रयोग करें और वहां पर पूर्ण विराम लगाना आवश्यक हो यानि वह बात आपकी वहां पर खत्म हो रही हो तो वहां पर जो पूर्ण विराम लगेगा वह आपके उध् प्रकार चिन्नों का भी किस प्रकार से तो देखें केहने वाले कबीर और यह भी बताया है कि लाली देखन में चली मैं भी हो गई लाल तो यहां पर दरसल आम तीन फ्रेजेज का इस्तेमाल कर रहे हैं यह सब्द नहीं है तीन चार सब्दों से मिलने वाले फ्रेजेज हैं जिसको वाक्यांस भी बोल सकते हैं और इन सब्दों या वाक्यांसों के प्रियोग की वज़े से यहां पर एकल उधर चिन्नों का प्रियोग करना है परंतु यह वात हमने कहीं और से सुनी है यह लाइन हमने मानलीजें किसी साहित्य इतिहास ने ऐसा कहा। ठीक है अब रामचंद शुकल ने यदि कहा है तो हम लोग रामचंद शुकल की बात को कोट कर रहे हैं कि रामचंद शुकल ऐसा कहा करते थे कि पोथी पड़ी पड़ी जग मुआ कहने वाले कभीर दास ने गुर गोविन दोव खड़े भी कहा है और यह भी बताया है कि लाली इससे पहले देखे फुल स्टॉप यानि पूर्ण विराम का भी प्रयोग कर दिया है परंतु इसके अंदर हमें तीन वाक्यांशों को भी रखना था फ्रेज़ को भी रखना था इन तीनों फ्रेज़़ में हमें सिंगल वाला प्रयोग करना था ठीक है तो यहाँ पर जब प्रयोग किये गुरु गोविन दोग खड़े उसके पहले देखे है सिंगल इंवर्टेट कॉमा को हम लोगों ने प्रयोग किया सिंगल उध्रण चिन्नों को प्रयोग किया इसी प्रकार से हमें यहाँ पर भी प्रयोग करना है पोथी पड़ी पड़ी जग मुआ लेकिन यहाँ पर यह वाक्य के शुरुवात में ही है और यहाँ पर डबल इन्वर्टेट कॉमा तो वाक्य की वज़े से ही क्योंकि पूरा वाक्य भी हम लोग किसी का उठा रहे हैं तो यहाँ पर यह डबल ना लगा करके सॉरी यहाँ पर सिंगल अलग से नहीं लगाएंगे बलकि डबल वाले में ही सिंगल को नहित मान लेंगे और जब इस फ्रेज को या वाक्यांसों का अंत करना है तो फिर सिंगल वाला लगा देंगे समझे बात को यहाँ पर हमें यह पूरा वाक्य भी हमने उद्धित किया है इसलिए वाक्य में तो यह डबल इन्वर्टेट कॉमा लगेगा ही लगेगा परंतु इसके साथ में हमें यह तीन इसमें हमने phrases का प्रयोग किया है जिसमें single inverted comma का प्रयोग किया जाना है और इस वजह से हम लोग यहां पर पोथी पड़ी पड़ी जग मुआ इसमें जो पहला वाला यहां पर उधरन चिन लगेगा यह अलग से एक और नहीं लगाएंगे बलकि दो वाले में ही एक को नहित मान लेंगे यानि ऐसा नहीं होगा कि यहां पर हम लोग तीन उधरन चिन का प्रयोग करें वो गलत होगा दूसरी बात यहां पर कौन सा करेंगे तो यहां पर single वाला ही करेंगे जिससे यह समझ में आ जाए पाठक को कि यह वाक्यांस है वाक्यांस में एकल उधरन चिन का प्रयोग है यहां पर तो दोनों तरफ ही एकल उधरन चिन का है और इसी प्रकार की यось स्थिति वाक्य के समापन पर भी आती है जहां पर हम लोगों ने एक तरफ एकल का प्रयोग किया है दूसरी तरफ डबल का प्रयोग कर दिया है और इस डबल में इस एकल का भी बंद वाला हिस्ता नहित है कि मतलब यहां से हमने जो शुरू किया उसमें एकल उद्रण चिन्न की भी शुरूआत हो रही है यह भी आपको पता है गिरा जब हो लिखते हैं तो वहां पर बहुत जरूरी होता है कविताओं का प्रयोग करना कथनों का प्रयोग करना डाटा का प्रयोग करना उन सभी को उध्रित करते समय आप यदि उसको हुबहु पेश कर रहे हैं अपने रिबंद में तो उसमें उध्रण चिन्नो का जरूर प्रयोक करें आप मान लिजे कि किसी बूक कỏiले करना चाहते है कि कोई भी पुस्तक है मान लिजे आप लिखना चाहते है कि गोपाल दास नीरज ने अपनी किताब अपनी पुस्तक नीरज की पाति में लिखा है कि अब देखिए गोपाल दास नीरज ने अपनी पुस्तक वहाँ पर सिंगल लग जाएगा कि नीरज की पाती क्योंकि यह एक वाक्यांस है तीन सब्दों से मिलकर बना है एक वाक्यांस है तो यहाँ पर आप सिंगल वाला लगा देंगे कि गोपाल दास नीरज ने अपनी पुस उसमें कोई भी कविता ऐसी आप प्रयोग करना चाहते हैं, उसको फिर आप डबल में बंद करेंगे, जैसे जो कलंकित कभी नहीं होते हैं, वो तो वंदित कभी नहीं होते हैं, जिनको घायल किया ना काटो ने, वो सुगंधित कभी नहीं होते हैं, फूलों की उम्र गर ब्रिंग मोहित कभी नहीं होते हैं, तो इस प्रकार से आप जब इसको बंद करेंगे, तो उसमें डबल इन्वर्टेट कॉमा का प्रयोग कर दीजे, तो ये एक तरीका हो सकता है, आपका जो इन्वर्टेट कॉमा से रिलेटेड, उसके बाद अगर हम लोग देखें, तो प प्रश्न चिन्ड का प्रयोग किया जाएगा, अगर प्रश्न वाक्य के बीच में आ रहा हो, अब समस्या यहां पर आती है, ठीक है, प्रश्न वाचक चिन्ड का भी प्रयोग इतना आसान नहीं है, प्रश्न वाचक चिन्ड वहां पर तो प्रश्न वाक्य के बीच में आ रह यहां हम विचार करेंगे कि दहेज की मूल समस्या क्या है इसके कारण क्या क्या है और इसके समधान की क्या दिशा हो सकती है उसके बाद हम लोगों ने यहां पर question mark लगाया है ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने बीच में ही लगा दिया है कि यहां हम विचार करेंगे कि दहेज की मूल समस्या क्या है question mark इसके कारण क्या क्या है question mark ऐसा यदि आप करते हैं तो यह वाक्य आपके सारे अलग-अलग हो गए हैं अलग-अलग वाक्य हो गए हैं जिस कौमा के माध्यम से जोड़ करके और अंत में सीधा क्वेस्चन मार्क लगा देते हैं तो यह अभी एक इस्थिती हो सकती है प्रश्णवाचक विराम चिन्नों के प्रयोग की यहां यह हो गया प्रश्णवाचक के बाद अगर हम लोग बात करें तो आता है विश्मय सूचक च विश्मय सूचक चिन्न का प्रयोग यद्यपी बहुत ज्यादा नहीं होता है लेकिन फिर भी हम लोग उसका प्रयोग समझ लें ताकि यह पूरा टॉपिक को समगरता के साथ हम लोग निप्ता सकें विश्मय सूचक चिन्न का प्रयोग आश्चर एक खुशी या दुख व् लिए उसका प्रEUG करते हैं जैसे कितना सुन्दर दिन है एक्सलिमेटरी मार्क यह लगा दिये मतलब Jberg में किتना सुन्दर दिन है ऐसे करके कि किषी कलपना की अभिव्यक्ट के लिए आप में ली जाते हैं तो कलपना की यदि आप व्यक्ति करते हैं और कुछ ऐसे विश्मय के लिए विशे सब्दों का प्रयोग भी किया जाता है जैसे माली जैकाश ठीक है तो अब ऐसे शब्दों में ऐसे वाक्य में आप देखेंगे कि यहां पर ही विश्मय सूचक चिन्न का प्रयोग हो गया कि जैसे काश भा बोलते हैं तो थोड़ा देर वहां पर रुख जाते हैं और वहां पर यह जो रुखना है उसको हम लोग विश्मय से यहां पर विश्मय सूचक चिन्न से अब व्यक्त कर देते हैं काश भारत ओलंपिक में गोल्ड मेडल ले आता है अब पर्चम लहरा पाता लेकिन याद य करेंगे और अगर नहीं किया तो फिर वाकिपकें करेंगे जैसे हां पर कितना सुन्दर धिन है ऐसे अपने अश्च्यक और लिख व्यक्त कर दियोगा है कोई कल्पना की व्यक्त करनी है तो वहां पर काश भारत ओलंपिक में अपना पर्चम लहरा पाता है क्भी-कभी निवेधन सूचक शब्दों में कैसे तो देखिए बचाओ बचाओ ऐसा करके यदि आपको लिखना है तो बचाओ बचाओ में दो बार यह देखिए विसमय सूचक चिंद का प्रयोग आ गया है तो जब निवेधन कुछ कि अलगल और चैएक यहाँ एकस्ता कर रहा है या अधेष सूचक की यहां वहां सकता है ठीक है और जब आप ऐसा देखेंगा तो यहां पर यह आप में काफी हल्थ को सपस्ट कर देते हैं ठीक है इसलिए इनको लगुवाक के कहा जा रहा है कभी कभी भाव की तीवरता प्रदर्शित करने के लिए एक से अधिक बार भी प्रयोग हो जाता है आज कल का जो प्रयोग देखा जा रहा है ये पहले बहुत प्रसलित नहीं था आज कल जो प्रयोग देखा जा रहा है उसमें ऐसा देखा जाता है कि इसको जो विश्मय सूचक्चन नहीं इसको एक से ज्यादा बार भी प्रयोग किया जाता है और वो किवल इसलिए ताकि हम ये दिखाना चाहते हैं कि भाव की गहनता भाव की तीवरता बहुत ज्यादा यानि कोई व्यक्ति बहुत अब जैसे यह है नहीं यह नहीं हो सकता ऐसे करके यहां पर तीन बार ऐसे डॉट लगा देना तीन बार मतलब विश्मय सूचक चिन्न लगा देना जिससे यह पता चलता है कि यह बात जो है काफी गहरी है यह बात में गहरा ही ज्यादा है इस व विश्मे सूचक चिन्नों में दिखते हैं आगे बढ़ते हैं कुछ जो कम महत्वपुन वाले होते हैं विराम उसको देखते हैं तो उसमें योजक चिन योजक चिन जिसे हम लोग हाइफन भी बोलते हैं हाइफन का प्रियोग होता है दो सब्दों को जोड़ने के लिए कोई अब भी ऐसे दो सब्दों को जोड़ने में हाइफन का प्रियोग करते हैं जैसे वह इस वज़ेस जोड़ते हैं ताकि वह मिलकर एक ही अर्थ को व्यक्त कर शकें जैसे उत्तर आधनिक को मतलब है अधनिक कल तो है लेकिन उसमें भी बाद वाला अधनिक कल या फिर आधनिक कोई ऐसा चीज है लेकिन उसमें भी पोस्ट मॉडर्न तो उसके लिए हम लोग इसको हाइफन के माध्यम से इन दोनों सब्दों को जोड़ दिये इधर यह संघात्मक है और उससे पहले अर्ध को जोड़ दिये तो यानि यह अर्ध संघात्मक क्वासी फेडरल हो गया और योजक चिन्नों का प्रियोग होता है अठाथ दो सब्दों को जोड़ने के लिए ताकि वे मिलकर एक ही अर्थ को प्रोड्यूस कर सकें उसके बाद यदि हम लोग बात करें तो अगला जो है हमारा योजक विराम वह है उप विराम उप विराम उसका क्या मतलब होता है कि कि इसी शब्द को लिख कर उसकी व्याख्या करने के लिए जैसे कई बार आप लोग देखते होंगे निबंद वगेरा आता है कोई भी ऐसा निबंद आता है मालीजे आगया की दहेज या सिक्षा वर्तमान दशा और दिशा तो इसमें क्या करते हैं सिक्षा और फिर उपविराम फिर आगे लिखा रहता है दशा और दिशा अगर ये विशाय आता है इसका मतलब ही है कि वो संबंद बता रहा है कि आपको सिक्षा को दशा भी बतानी है कि वर्तमान दशा कैसी है और दिशा भी बतानी है कि आगे किस दिशा में हमें बढ़ना चाहिए तो इसका मतलब जै कौन है, तो क्रिकेट का महान खिला निए, ऐसा करके दो डॉट यहां पर लगा देने का मतलब होता है उप विराम, यानि कि उफ विराम का प्रयोग आप इसको इस संदर में न लीजे जिये विसर्ग की तरह देखने में विसर्ग की तरह भी लगता है ठीक है उप विराम देखने में आपका विसर्ग की तरह लगता है परन्तु विसर्ग जब भी लगता है वो किसी सब्द से चिपका हुआ किसी अक्षर से चिपका हुआ रहता है जैसे दुख यदि आप लिख रहे ह डुख यदि आप लिख रहें तो वह 2 से चिपका हुआ रहेगा ठीक है जब कि आप जब उप विराम लगाते हैं तो वह देखिए इन सब्डों से पूर्टा अलग दिख रहा है ठीक है तो यह विसर्ग नहीं है बलकि विसर्ग की ही तरह प्रयोग किया जाता है परन्तु ये एक प्रकार से इसका मतलब होता है कि किसी शब्द को लिखकर उसकी व्याख्या करने के लिए ठीक है तो ये हो गया हमारा उप विराम निबंद वगेरा में अखसर प्रयोग में आता है उसके बाद यदि बात करें तो बात की जा रही है कुछ अंतिम हमारे जो विरामचिन है उनमें एक होता है तिरियक्चिन तिरियक्चिन उसको हम लोग अथवा के अर्थ में प्रयोग करते हैं यानि कोई भी चीज का हम लोग यदि और के रूप में अथवा के रूप में प्रयोग करना चाहते हैं तो वहाँ पर तिरियक्चिन का प्रयोग हो जाता है जैसे कहीं दुकान पे लिखा हुए चाय कौफी 10 रुपे प्रतिकप मतलब चाय भी 10 रुपे की है और कौफी भी 10 र स्टॉप या पीरियट की तरह ही लगता है लागव चिन इसका प्रयोग कहां पर करते हैं तो देखिए लागव चिन जैसा की नाम से हिस्पष्ट है किसी सब्द को लग करने के लिए हम लोग इसका प्रयोग करते हैं किसी सब्द को संक्षेप में लिखना जैसे डॉक्टर क को से लुग ऋड़ और ये लाग करके लिघ दिए तो डॉक्टर को डॉल फोसे लगा ना उस ऋके पर अलावा इसका एक प्रियोग आज कल भी लिखी जारी है उसमें इलिप्सिस तो करोप में भी आता आजकल की English में भी ऐसा प्रयोग हो रहा है जहां पर वाक्य के अंत में फुल स्टॉप ना लगा करके बलकि एक फुल स्टॉप ना लगा करके तीन फुल स्टॉप लगा दिया जाते हैं इसी परकार से āंदी में भी आप देखेंगे जो आजकल नई वाली हिंदी है इसका प्रयोग खूब हो रहा है खास्ता और पर पन्यासों वगरा में देखेंगे जहां पर वाक्य के अंत में पूर्ण विराम नहीं लगाया जाता है बलकि पूर्ण विराम के बज़ाए तीन बिंदू लगा दिया जाता है इसका मतलब यह होता है कि जो जिसने उस sentence को लिखा है जिसने उस जो लेखक है वो यह चाहता नहीं है कि वो अपनी को अपने विचार थोपे बलकि वो चाहता है कि पाठक अपने मन में इसकी कुछ कलपना करे वो थोड़ी दे ठहर कर उस पर सोचे उस पर यह मनन करे कि मतलब इस बात के क्या-क्या अर्थ हो सकते हैं तो पाठक अपने हिसाब से उस वाक्य का अर्थ विन्यास समझ सके इसलिए ऐसा तीन डॉट लगाया जाता है जैसे पाठक की कलपना के लिए जगे छोड़ना ताकि व ऐसा एक उदाहरण दिखता है क्योंकि कुछ अदूरापन तो सभी की जिंदगी में रही जाता है और ऐसे करके तीन हमने यहां पर डॉट बना दिये तीन हमने लागहों चिन बना दिये इसका अर्थ ही यह होता है कि मतलब यहां पर यह है कि पार्ट लेखक यह नहीं बतान बैना चाहरा है कि इसको पूरा तरह से explain कर रहा है बल्कि वो सोचने पर मजबूर कर रहा है कि आप सोचिए कि ऐसा क्यों है क्या मतलब है क्योंकि कुछ अधूरापन सभी की जिन्दगी में रही जाता है एकदम सची बात है आप कितना भी क्या भी प्राप्त करने की कोशिस कर लीजे लेकिन कुछ ना कुछ फिर भी छूटेगा तो इसलिए जो चीज छूटी हुई है उस पर हम लोगों को ध्यान नहीं केंद्रित करना चाहिए बलकि जो चीज हमारे ह पा जाने में है पाने के अर्मानों में पा जाता तब हाय नहीं प्यारी लगती मदुशाला तो मतलब चाह जो है वह पाने में नहीं है बलकि पाने के अर्मानों में जब पा जाते हैं तो फिर वह बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं लगती है तो दूर से हर चीज कुछ पाएंगे तो कुछ खोएंगे भी ये समान इसा नियम है आप ऐसा नहीं होगा कि सारी चीजे पा लें आपके मन में कभी न कभी अधूरापन कभी न कभी एक मलाल किसी कितना किसी चीजों कर रही जाएगा और यही जिंदगी है गोदान में हो दी कई सारी चीजों को द दिखता ही है और उसी बात को यहां पर ऐसे ही बस बोलके और छोड़ दिया गया ताकि आदमी पाठक जो है वो अपने अधूरेपन को को समझने लगे कि उसने जिंदगी में क्या नहीं पापाया किसको नहीं पापाया तो यह सबी चीजें अपना वो सोचे इस वज़े से यहां पर थोड़ा सा एक डॉट ऐसा तीन बना करके छोड़ दिया गया तो कलपना के लिए जगे छोड़ देना इसको बोलते हैं अंग्रेजी में इलिप इलिप्सिस आज कल के प्रयोग है और ईसी प्रकार से हिंदी में भी ऑप इसका प्रयोग धळले से किया जा रहा है ये सबH ini है आपके विराम चिन्न और विराम चिन्नों के प्रयोग से ही आपका जो निबंध है वúde आकरशक लगेगा आपके निबंद में यह चीज दिख या फिर वो विपरीत अर्थ देने लगता है या फिर वो हास्यास्पद अर्थ दे सकता है यह सभी संभवनाय बनी रहती है इस वज़े से विराम चिन्नों का सही प्रयोक करना सीखिए आपके निबंदों में बड़ी कमी के रूप में यह हमारे सामने आता है तो इस कारण से यह क्लास्ट हमारी लेनी मजबूरी थी जैसा कि एक मतलब यह भी बात है कि आपका जो भी अभी तक निबंद चेक होते थे वो सब मैं ही चेक करता था परन्तु काफी लंबे समय से चोकि हमारी व्यस्तता बहुत ज्यादा है इस वज़े से लंबे समय से मैं यह चाह रहा थ कि निबंद के लिए कोई अच्छा एक चेक करने वाला टीचर मिल जाए जो कि हमारी हेल्प कर दे और इस संदर्व में काफी लंबे समय से हम लोग ढून रहे थे कई लोग ऐसे मिले भी जिन से हमने डेमो के तौर पर चेक करवाया परन्तु उतना ज्यादा संतुस्ट नही कि यह कुछ गलत है ऐसा नहीं चेक होना चाहिए इस वज़े से मैं सभी प्रस्ताव ऐसे रिजेक्ट कर दे रहा था बहुत मेहनत के बाद हमें एक ऐसा टीचर फाइनली मिल पाया है जो कि हलाकि उनके पास बहुत समय नहीं रहता क्योंकि वह यूपी एसी की क्लास वन ऑफ ही है बताने पर कोई भी गवर्मेंट जॉब वालों के लिए तो इस वज़े से लेकिन आप यह समझे कि कॉपी वो चेक कर रहे हैं आपने जो हाल फिलहाल में कॉपी देखी होंगी उसमें आपने उनकी गुरवत्ता को भी समझा होगा क्योंकि वह मेरे पैटन को समझे उसक तरीके से इसको आपके सामने प्रस्तुत किया जाए ताकि आप लोगों को और भी ज्यादा अपनी कमिया महसूस हो सके और चूकि उन्होंने यूपी एस सी का एक्जाम कौलिफाई किया यूपी सी मेंस वगरा देते रहते हैं पीस मेंस देते रहते हैं आर्ओ के मेंस दिये वहला जो है वह मिल चुका है ऐसा एक टीचर और इस वजह से आप लोग जितने भी निभंद लिखना चाहते हैं अब चुकति आपकी क्लास्ड ज्यादा तर खो चुकी हैं ज्यादा तर maggれ C Online क्ला Map जो कि new को मजबूत करने वाली होती है परन्तु अब जो classes आपकी शेस रह गई हैं वो केवल और केवल विशय से ही संबंदित है कि एक एक विशय को हम लोग उठा के जो discuss करते हैं उसको उसमें भी तीन sections आपके हो चुके हैं और इसी प्रकार से हम लोग आगे भी अपना निबंद दिया जा रहा है वही लिखिए लेकिन आपके जो भी sections अब हो गया है जैसे आपका समाजिक और समाज और संस्कृति वाला जो topic होता है साहित्य और संस्कृति समाजिक शेत्र और क्रिशी यह तीन पर आप जितने भी प्रकार के निबंद लिखना चाहते हैं वो ल बात करें तो यहां पर जो मतलब अब जो topics बचें आपके उसमें राजनीतिक शेत्र के निबंद ही ज्यादा महत्वपूर्ण है अन्य जो शेत्र हैं वो सब बहुत ज्यादा महत्व के नहीं है उसमें बहुत ज्यादा निबंदों को भी नहीं डिसकस करना है वो अमारा जल जल्द ही उनसर के नेत्रत में हम लोग अपनी answer writing practice भी शुरू करेंगे जैसे आपका B.E.O. का exam है या PCS अपर का यदि किसी का exam है उससे related तो answer writing का भी हम लोग व्योस्था करने जा रहे हैं और इस तरीके से अब मतलब आपके answers को चेक करने के लिए निबंद को चेक करने के कि एक बहुत अच्छी faculty हमारे पास उपलब्द है और qualified faculty उपलब्द है इस वज़े से आपकी copies जो है वो ज्यादा बहतर तरीके से evaluate हो पाएंगी तो यह जरूरी सूचना थी जो आपको देनी थी आज के वीडियो को यहीं पर अंत करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद नमस्क